अमीश जी, मुझे नहीं पता था कि congress की पैरवी करते, देखिए सर मैंने आपके बीच में नहीं बोला, अपनी अपनी बारी में।
नहीं नहीं नहीं, अनुराग अनुराग ठाकुर अनुराग ठाकुर तो मॉब लिंचर है।
अमीक जी प्लीज, अरे क्या
बड़ी खबर आ रही है,
अनुराग ठाकुर,
तरीका है भाई ये।
फवाद चौधरी राहुल के भाषणों की, पाकिस्तान के नेता हैं, फॉर्मर मिनिस्टर हैं, उन्होंने rahul gandhi के भाषणों की तारीफ करी है, कहा है rahul gandhi ऑन फायर। जी जी शहजाद,
देखिए सबसे पहले तो मैं अपनी अपनी परवरिश और अपनी अपनी संस्कृति का ही मामला है, अमीक जी सही बोल रहे हैं। मेरी संस्कृति, आपकी संस्कृति ये बताती है कि लोकतंत्र में चुनाव को हम पर्व मानते हैं। अब ये लोग जो बैलेट से बुलेट, बुलेट से बैलेट वाले हैं, ये धर्म युद्ध और जिहाद मानते हैं, और जिहाद को अच्छा शब्द बताने वाले, मतलब कि मोदी विरोध में अब जिहाद भी अच्छा लगने लगा। मतलब ओसामा बिन लादेन, LET और लश्कर तैयबा जैसे लोग भी अब इनके विश्लेषण से सहमत होंगे। परंतु देखिए ना, इन्होंने जिहादियों को पहले बचाया, अब जिहाद की बात कर रहे हैं। जिहादियों को निकालने की कोशिश तो समाजवादी पार्टी ने की ना, कोर्ट ने रोक लगाई, इन्होंने पीएफआई और सिमी का समर्थन किया ना, आज जिहाद की बात के साथ है। मैं केवल इतना पूछना चाहता हूं, यदि वोट जिहाद ठीक है, ये संविधान बचाना है, मतलब संविधान बचाने की बात करते हैं और कहते हैं वोट
शहजाद, आपका भारतीय जनता पार्टी का कुछ होने वाला नहीं है,
संक्षेप में
जिहाद होना चाहिए। और आखिरी बात देखिए पाकिस्तान का, अब देखिए
आपका कुछ होने वाला नहीं है। इन सब शब्दों से जो खेल रहे
मैं
मैं बीच में नहीं बोला,
हो,
मैं पाकिस्तान पे आते, पाकिस्तान पे बाद में
हाँ
इन सब शब्दों से
आते हैं। ओके ओके, अमीक जमाई, अमीक
नहीं ये जो
प्रधानमंत्री दो दिन अब
जमाई का तीस सेकंड में
फवाद
कैंपेन करेंगे, उनका तीसरा चरण इसी से कैंपेनिंग चलेगा।
जवाब। अमीक जमाई, अमीक जमाई, अमीक जमाई, अमीक जमाई, ये
नहीं, जिहाद अगर अच्छा शब्द है तो लव जिहाद से क्या प्रॉब्लम है इनको?
ठीक है, पॉइंट है आपकी बात के अंदर।
नहीं, रमेश बिधूड़ी ने जिहादी बोला था उस, कौन था वो, वो कौन था,
नहीं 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 नहीं
दानिश अली,
हाँ उसको, उस दानिश को, तो जिहादी बुरा क्यों लगा इनको?
नहीं नहीं, लव जिहाद, लव जिहाद bjp आरएसएस का शब्द है।
इनको तो सेलिब्रेट करना चाहिए था।
ठीक है ठीक है, ओके ओके,
जब उसको
नहीं नहीं नहीं
अमीक जमाई,
बोला रमेश बिधूड़ी ने तो काहे आप लोग मातम मना रहे थे?
नहीं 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 नहीं, लव जिहाद बीजे, bjp का चुना हुआ शब्द है।
अब बोलो मैं जिहादी हूं, बोलिए मैं जिहादी हूं, बोलिए लव जिहाद ठीक है, बोलिए।
नहीं
अमीक जमाई, अमीक जमाई,
अरे सुनी तो, लव जिहाद bjp का दिया हुआ शब्द है। ये शहनवाज हुसैन उनकी पत्नी के ऊपर ये अप्लाई करना चाहते हैं, हम नहीं अप्लाई करना चाहते हैं।
लेफ्ट का दिया हुआ है मान्यवर,
हमारा यह कहना कि संविधान के मुताबिक कोई समाज, धर्म, जाति जो आपस में दोनों सहमत
लेकिन लेकिन आपने बोला ना कि जिहाद तो खूबसूरत वर्ड
बहुत अच्छा है।
हो वो शादी कर सकते हैं, वो धर्म चुन सकते हैं।
है, आपने तो खुद बोला कि जिहाद खूबसूरत वर्ड है, जिहाद का इस्तेमाल होता है वोट के लिए होता है, तो फिर जब लव के लिए होता है तो तकलीफ क्यों होती है?
नहीं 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 नहीं, मैं ये कह रहा हूं संघर्ष, मैं अमित जी, अमित जी, अमित जी, अमित जी,
वैसे आपकी जानकारी के लिए ये केरल में लेफ्ट की सरकार ने सबसे पहले इस्तेमाल किया था, ये कोई bjp शासित राज्य ने नहीं करा था, कोई भारतीय जनता पार्टी, राष्ट्रीय स्वयं स्वयंसेवक संघ, वीएचपी, एबीवीपी, बजरंग दल ने नहीं करा था।
नहीं नहीं, मैंने अमित जी, अमित जी, अमित जी, अमित,
आप, आप इस फैक्ट को चेक कर सकते हैं बकायदा।
अमित जी, मैं आपसे चाहता हूं कि आप, आप, आप शहजाद, आप शहजाद पूनावाला की तरह पिच पे मत रहिए, आप, आप न्यूट्रल खेलिए ना।
लेकिन मेरा, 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 मैं तो न्यूट्रली बात कर रहा
मैं आपको 20 सेकंड दे दीजिए,
अरे तीन हो आप लोग।
हूं, ये फैक्ट है, ये फैक्ट है अमीक भाई, ये फैक्ट है।
20 सेकंड दीजिए, मैं आपको जवाब दे रहा हूं।
आपको अगर विश्वास नहीं है तो खुद चेक कर लीजिएगा कि लव जिहाद वर्ड कहां से आया।
नहीं नहीं, आप, आप शहजाद पूनावाला के साथ खेल रहे हैं मिलकर, मत खेलिए, मत खेलिए, ये सरकार जा रही है, अपनी, अपनी पोजीशन बचाइए आप, आप न्यूट्रल रहिए आप।
नहीं तो ट्विटर पे मेरा निवेदन है लोगों से, एक्स पे, जो एक्स है, एक्स पे मेरा निवेदन है कि सर को बताया जाए कि लव जिहाद का शब्द कहां से आया। इन्हें टैग करके बताइए जरा अमीक जमाई साहब को, इनका, इनके ट्विटर पे बताइए कि लव जिहाद शब्द कहां से आया, क्योंकि जिहाद आपको खूबसूरत वर्ड दिख रहा है। तहसीन पूनावाला, जिहाद अगर खूबसूरत वर्ड है तो फिर वोट की अपील क्यों कराई जाती है? फिर कहा जाए कि आइए जिहाद करिए वोट के साथ, सबको ही बोलना चाहिए फिर तो। When jihad is such a good word for the, uh, voting को बढ़ाने के लिए।
तो बाकी सारे नेता कब बोलेंगे वोट का जिहाद करिए?
नहीं देखिए, नहीं नहीं, मैं तो देखिए, मैं इस पे मेरा स्टैंड बिल्कुल अलग है। मैं हेट स्पीच के खिलाफ हूँ। हेट स्पीच का जो जजमेंट भी है माननीय सुप्रीम कोर्ट का, मेरे पक्ष में। मैं मानता हूँ कि इस तरह की कोई भी बातें नहीं होनी चाहिए जो पोलराइज होती है। मैं बिल्कुल आपका इस्तकबाल करता हूँ कि आपने इस शो, इस बात को आपके शो पे लिया और आपको साधुवाद देता हूँ। लेकिन जिस इंटेंसिटी से आप इसको कंडेम कर रहे हो, और करना भी चाहिए अमीश भाई, उसी इंटेंसिटी से, उससे ज्यादा इंटेंसिटी से मैं मान्यवर प्रधानमंत्री जी को कंडेम करता हूँ, जिन्होंने कहा कि महिलाओं के मंगलसूत्र छीनकर घुसपैठियों को दिया जाएगा।
जी।
ये फेक न्यूज ही नहीं, ये पोलराइजेशन है, डॉग विसल है अमीश जी। और अगर 10 साल के बाद घुसपैठिए है इस मुल्क के अंदर, तो उसके लिए सबसे पहले प्रधानमंत्री और गृह मंत्री देश से माफी मांगे, अमीश जी के शो पर आकर माफी मांगे, राष्ट्रपति को अपना रेजिग्नेशन भेजे, ये उनका कर्तव्य है। जो, जो इस तरह की बातें करते, फेक न्यूज, हेट स्पीच कौन फैला रहा? और माननीय अनुराग ठाकुर जी की आपने बात की, उन्होंने इनको कोट किया, ठीक है, उन्होंने कोट किया, देश के गद्दारों को स्पीच लगाने वाले कौन थे? तो इस तरह की हेट स्पीच किसी भी साइड से नहीं होनी चाहिए। मैं तो इसको एग्री नहीं करता हूँ, हेट स्पीच का जजमेंट मेरे फेवर में, इन पे कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन क्या माननीय प्रधानमंत्री पे कार्रवाई होगी, ये सवाल है।
जी
और इसीलिए जो अमित भाई कह रहे, बिल्कुल सही कह रहे कि न्यूट्रल पिच पे इलेक्शन कमीशन का कर्तव्य है, भाजपा को नोटिस नहीं, माननीय प्रधानमंत्री को पूछना चाहिए क्यों आपने फेक न्यूज फैलाया, क्यों आपने इस तरह की बात की, पूछना उनका काम है। और पूछे इलेक्शन कमीशन, उनका सफाई दे प्रधानमंत्री जी।
ठीक है, ठीक है, दस सेकंड, दस सेकंड शहजाद, दस सेकंड, टेन सेकंड।
मान्यवर, घुसपैठियां तो जो आपने रोहिंग्याओं को बसाने का काम किया है वो तो आज भी है, जिनको हम नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट कोर्ट में बोलकर आए हैं, पर उनकी पैरवी आम आदमी पार्टी के अमानतुल्लाह खान से लेकर यहाँ पर बैठे हुए अमीक जमई की पार्टी और विवेक श्रीवास्तव की पार्टी करती है। तो आप बताइए, हमने तो घुसपैठिया को नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट बोला, आप क्या?
जी जी मुझे मुझे ब्रेक के लिए रुकना पड़ेगा, मुझे ब्रेक के लिए रुकना पड़ेगा। लेकिन मोदी सरकार के बड़े मंत्री किरण रिजिजू पहली बार साक्षात्कार दे रहे हैं। ब्रेक के बाद बहुत बड़ी बात बोली है उन्होंने।